Friends welcome है आप सब लोगों का BALAJI ClASSES के यूट्यूब चैनल पर। Friends आज हम लोग देखेंगे साइंस के one liner question. ये क्वेश्चन जो कि बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है, प्री ईयर एग्जाम से लिए गए हैं। तो आज के देखते हैं one liner question. सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, नंबर वन, विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? आंवला। Friends विटामिन सी सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तो कहाँ पाया जाता है? आंवले में। ये क्वेश्चन प्री ईयर एग्जाम से लिए गए हैं। साइंस में आप N T P C, railway, group D, ये सारे एग्जाम में साइंस बहुत अच्छी पूछी जाती है, उसका लेवल बहुत अच्छा होता है। ये क्वेश्चन अगर आपने तैयार कर लिए, डेली क्लास में बारह बजे ऑनलाइन हुआ तो ऑनलाइन, नहीं तो ऑफलाइन आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। ये सारे क्वेश्चन अगर आपने लर्न कर लिए तो फिर ये एग्जाम में आपके लिए रामबाण यानी पिनेशिया का काम करेंगे, एक रामबाण की तरह काम करेंगे। तो सबसे पहला विटामिन का सर्वोत्तम स्रोत क्या है गाइस? आंवला। Friends आंवला में सबसे ज़्यादा विटामिन पाया जाता है। मानव शरीर में गुर्दे का प्रमुख कार्य, गाइस गुर्दा जो होता है वो क्या कार्य होता है, उसका कार्य क्या है? शरीर से बेकार द्रव्य को बाहर निकालता है। गुर्दे का क्या क्या होता है? जो शरीर से बेकार द्रव्य होता है उसे बाहर निकालता है। तो गाइस जो गुर्दा होता है वो शरीर से बेकार द्रव्य को मूत्र के माध्यम से बाहर निकाल देता है। यही गुर्दे का वर्क है। ठीक है Friends, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किसकी कमी से, अगला किसकी कमी से रतौंधी होती? गाइस रतौंधी क्या होती है? जब शाम होने लगती है तो दिखना कम होता है, कम धुंधला धुंधला सा दिखाई देता है, ठीक है, शाम के समय अंधेरे में। तो क्या होता है इसके विटामिन ए, अगर जिस मनुष्य के विटामिन ए की कमी होती है उसे रतौंधी नामक रोग हो जाता है। तो क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन कई बार बने हैं, प्रीयर से लिए गए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। डेली ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, एक डायरी बनाइए, आज से ही नोट डाउन कर, करना शुरू कर दिए, ठीक है Friends, क्योंकि अपने लिए बेहतर सिर्फ हमें सोचना होगा और दूसरा कोई नहीं कर सकता, ठीक है। अगर हमें सक्सेस पानी है तो दूसरों से अलग हटके, बस हम आपको दे इतना दे देंगे, बस आप लेने की क्षमता रखिए, ठीक है। हम देना बहुत चाहते हैं लेकिन वह आप वही है ना कि अगर आपको जिस झोले में लेना चाहते अगर वो फटा है तो फिर कैसे हो जाएगा ना, तो हम दे, देना के बहुत चाहते, बस आप लेने के लिए तत्पर रहिए, हमारे साथ सीखते रहिए। अगला क्वेश्चन है, राइबोसोम पादप का भूमिगत प्रारूप है तना। क्या है? राइबोसोम जो एक पादप है उसका भूमिगत प्रारूप क्या है? तना से गाइस वो जड़ भी हो सकता था ना, लेकिन यहाँ ऑप्शन क्या है, आंसर क्या है? सही आंसर तना है। राइबोसोम पादप का क्या है? तना है, राइबोसोम तना है। अगला, चेचक के टीके का आविष्कार। गाइस जो चेचक का वैक्सीन, वै, जो चेचक क्या होता है गाइस, जैसे हम लोग जो है गांव में लोग देवी जी कहते हैं गाइस, उसे ही कहा जाए चेचक। तो इसकी जो वैक्सीन की खोज किसने की थी? एडवर्ड जेनर जी। किसने Friends की थी? चेचक की वैक्सीन की खोज एडवर्ड जेनर जी ने की थी। गाइस डेली मिलेंगे आपको साइंस के one liner question, इसलिए आज से ही डेट डालकर नोट करना शुरू कर दिए। तो एडवर्ड जेनर जी ने क्या खोजा था? चेचक का टीका, वैक्सीन खोजी थी। अगला गाइज ये सारे क्वेश्चन आज के जो लिए गए ये सब बेसिक थोड़ा लिए गए, अब कल से टफ लेवल जाएंगे, ये सब आपको लर्निंग होंगे। शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? दो सौ छः, टू हंड्रेड सिक्स बोन्स, ठीक है, कितनी होती हैं? दो सौ छः बट हड्डियाँ होती हैं, two hundred six bones in our body, हमारे शरीर में, ठीक है Friends. आगे बात करें तो शरीर की सबसे लंबी अस्थि, यानी सबसे लंबी अस्थि क्या होती है? फीमर, जांघ की। भाई जांघ में अस्थि जो होती है वो सबसे लंबी होती है फीमर में, ठीक है। सबसे छोटी बात की जाए तो गाइस कान में, हमारे ईयर में होती है सबसे छोटी अस्थि, ठीक है, क्लियर हो रहा है। अभी उसका आएगा तो क्वेश्चन बाद में करेंगे, ठीक।
तो शरीर की सबसे लंबी अस्थि की बात करें तो कहाँ होती है? फीमर नाम है, कहाँ पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट आज की क्लास होने वाली है, अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। शरीर में सबसे मजबूत हड्डी, गाइस सबसे मजबूत हड्डी क्या होती है? जबड़े की हड्डी। यस गाइस फ्रेंड, जो यहाँ दांत का इनेमल होता है वो सबसे मजबूत होता है। कहने का मतलब है शरीर की अगर सबसे मजबूत हड्डी की बात की जाए तो क्या होता है? दांत का इनेमल। क्वेश्चन ये पुटअप हो सकता है कि शरीर के सबसे मजबूत हड्डी क्या है, तो जबड़े की हड्डी। क्या करेंगे? जबड़े की हड्डी। दैट्स ऑल, क्लियर, अच्छा लग रहा है। आगे देखते हैं हृदय, हमारा हार्ट गाइस, जो हार्ट बीट होती है, हृदय एक मिनट में धड़कता है। गाइस जो हमारी हार्ट बीट होती है ना, वो एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? 72 टाइम्स, यानी कि 72 बार हमारा हृदय एक मिनट में धड़कता है। अभी आज के क्वेश्चन आपको आ रहा है, कोई बात नहीं, परेशान मत हो, ये इतना टफ लेवल अभी आएगा ना कि ऊपर से जाने लगेगा, ठीक है। तो हृदय एक मिनट में कितने बार धड़कता है? 72 यानी 72 बार धड़कता है, ठीक है गाइस। आगे जब हृदय की गति गाइस धीमी हो जाती है ना, या फिर जो है रुक जाती है, तभी क्या हो जाता है? हार्ट फेल हो जाता है ना। आगे देखते हैं खून का रंग लाल होना, जो हमारा ब्लड है वो रेड क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। किसके कारण गाइस? खून में हीमोग्लोबिन नाम का एक पदार्थ पाया जाता है, उसी के कारण हमारे खून का ब्लड का रंग लाल होता है। गाइस हमारे ब्लड में दो चीज़ें होती हैं, हमारे दो चीज़ें, एक आरबीसी और एक डब्ल्यूबीसी, यानी रेड ब्लड सेल्स है और रेड ब्लड रेड आरबीसी और डब्ल्यूबीसी, रेड ब्लड सेल्स और ब्लू वाइट ब्लड सेल्स, ठीक है। ऐसे करके वो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी यानी लाल रुधिर कणिकाएं और श्वेत श्वेत रुधिर कणिकाएं। आगे देखते हैं हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन यौगिक है प्रोटीन का। गाइस जो हीमोग्लोबिन है वो क्या है, उसमें क्या होता है, किस चीज़ का यौगिक है, तो प्रोटीन का। हीमोग्लोबिन किस चीज़ का यौगिक है? प्रोटीन का। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कि कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, जरूर नोट डाउन कीजिए डेली। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल, जो red guys friends, red bells red लाल रक्त कणिकाएं होती हैं, red blood red blood cells होते हैं, उनका जीवन काल होता है 120 दिन, यानी कि लाल रुधिर कणिकाओं का, जिन्हें क्या बोलते हैं, अभी हमने बताया आरबीसी। क्या होता है फ्रेंड्स? आरबीसी, यानी आर से रेड, बी से ब्लड और सी से cells, red blood cells हो, रेड ब्लड सेल्स होती हैं, उनका जीवन काल 120 दिन होता है, ठीक है इस कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा आराम से चलिए, कोई बात नहीं, आराम से चलते हैं। तो लाल रुधिर कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है फ्रेंड्स? 120 दिन, ठीक है। दो चीज़ें होती हैं, है ना, और एक होती हैं वाइट ब्लड सेल्स, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे बात करें तो रुधिर का थक्का जमने में सहायक। गाइस जो हमारा ब्लड होता है ये क्यों जमता है? जैसे कभी ब्लेड से या कैसे भी हाथ कट जाता है तो बहुत लोगों का होता है थक्का जल्दी से नहीं जमता, यानी ब्लड जो है रुकता नहीं है, बहुत तेज़ी से बहता है। और कुछ लोगों का होता है कि मतलब बहुत तेज़ी से नहीं बहता है, तो इसका कारण क्या है, रीज़न क्या है? विटामिन के। फ्रेंड्स जो विटामिन के होता है, जिस व्यक्तियों के शरीर में विटामिन के की कमी होती है उनका खून जैसे कहीं चोट लग जाती है तो खून जल्दी से ब्लड नहीं रुकता है, लेकिन जिन है ना विटामिन का थक्का जमने में सहायक होता है, अगर विटामिन के कम है तो आपका ब्लड जल्दी से नहीं जमेगा, लेकिन आप विटामिन के की मात्रा अगर अधिक है या फिर नॉर्मल है तो आपका ब्लड किसी कहीं हाथ कट जाता है, कुछ हो जाता है तो जो है जल्दी से मतलब बहुत तेज़ी धार में प्रवाह में नहीं बहे। ओके गाइस, तो रुधिर में थक्का जमने में सहायता कौन प्रदान करता है? प्रदान करता है विटामिन के। कौन फ्रेंड्स? विटामिन के। ठीक है फ्रेंड्स, अगर गाइज आप कोई मुझे एडवाइस देना चाहते हैं, सलाह देना चाहते हैं, अगर वीडियो में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप कमेंट सेशन में जाकर मुझे नीचे बता सकते हैं। आपकी जो है हर बात को जो है माना जाएगा और वीडियो को इम्प्रूव किया जाएगा। ठीक है, जो भी होगी प्रॉब्लम को जरूर सजेस्ट किया जाएगा। गाइस हम सब और लोग, आप लोग तो फैमिली हैं। यस, रुधिर का तरल भाग जो गाइस रेड का तरल भाग होता है उसे क्या कहते हैं? प्लाज्मा कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस? प्लाज्मा। जो रेड होता है, जो तरल होता है, लिक्विड होता है, उसे क्या कहते हैं गाइस? प्लाज्मा कहा जाता है। रक्त समूहों में सर्वदाता और सर्वग्राही, फ्रेंड्स वो रक्त समूह गाइस जो ब्लड ग्रुप होते हैं, रक्त समूह मतलब क्या है, जो ब्लड के ग्रुप होते हैं, ब्लड का वह ग्रुप जो सबको दे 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 दे, जैसे किसी को गाइस ब्लड डोनेट किया जाता है तो वो वो ब्लड ग्रुप जो किसी भी ब्लड ग्रुप को, किसी भी व्यक्ति को दे सकता हो, अपना ब्लड दान कर सकता हो, दे सकता हो, और वो सर्वग्राही जो सबका ले सकता हो। तो गाइड क्रमशः वो ग्रुप होता है ओ। ओ ग्रुप एक ऐसा है जो ओ जो इसका ग्रुप होता है ब्लड का, वो किसी भी व्यक्ति को अपना ब्लड दे सकता है, क्योंकि ओ ग्रुप वाले का ब्लड सब कोई ले सकता है, चाहे ग्रुप जो भी हो। और एक और बीस ए बी, ए बी वाले का अंदर क्या विशेषता है, ए बी वाला किसी का भी ले सकता है। ए बी वाला ओ का तो ले ही लेगा क्योंकि ओ तो सबको ही देता है, लेकिन वो अदर ग्रुप वालों का भी ब्लड ले सकता है। तो दो चीज़ें याद रखना है। ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा खासा इंपॉर्टेंट है कि रक्त समूह सर्वदाता यानी सबको जो दे दे, ठीक है, और सर्वग्राही जो सबका ले ले, तो ओ ब्लड ग्रुप सबको दे सकता है, जबकि ए बी ब्लड ग्रुप सबका ले सकता है। Clear, that's all. आगे देखते हैं पित्त क्या है गाइस? पित्त उत्पन्न होता है यकृत में। कहाँ फ्रेंड्स? यकृत में पित्त उत्पन्न होता है। क्लियर हो रहा है? अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, आराम से चल रहे हैं, वीडियो अच्छा लग रहा है, ठीक है। आगे देखिए, कमेंट करके बता दीजिए करिए, आप जितने भी लोग देखें वीडियो को कमेंट जरूर करें, ठीक है, जिससे मोटिवेशन मिलेगा। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है गाइस, बीच बीच में हम बात इसलिए करने लगते हैं ताकि आप जो है बोर ना हो, ठीक है। जो है ऐसा हो जाता है कि बच्चे पढ़ते पढ़ते बोर होने लगे, इसलिए बीच बीच में अदर बातें भी करते रहे, ठीक है। लिखा है अगला है स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप, यानी जो है जिसे रक्तचाप कैसे ब्लड प्रेशर, इंग्लिश में बात करें क्या कहते हैं ब्लड प्रेशर, अब अच्छे समझते हैं। तो ब्लड प्रेशर कितना हो चाहिए नॉर्मल एक मनुष्य का? 120 से 80, यानी कि 120 टू 80, यानी 120 से 80 होना चाहिए। किसका? स्वस्थ मनुष्य का। किसका गाइस? स्वस्थ मनुष्य का ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए? 120 से 80। गाइस अगर ये कम हो जाता तो कहेंगे ब्लड प्रेशर लो हो गया, हाई हो जाता तो कहेंगे ब्लड प्रेशर हाई हो गया। गाइस दोनों ही प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर लो होना भी एक प्रॉब्लम है और ब्लड प्रेशर हाई होना भी एक प्रकार की प्रॉब्लम है, ठीक है, बीमारी कह सकते हैं। यस कॉज।
आगे फ्रेंड्स, रक्त में अशुद्ध पदार्थ, गाइस जो हमारा ब्लड होता है उनमें जो अनप्योर्ड होते हैं, ठीक है, को अलग करना वक्र यानी किडनी। गाइस जो हमारी किडनी होती है वो हमारे ब्लड को प्योर करती है। ब्लड को प्योर करने का काम क्या होता है, किडनी का होता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया कि वृक्क को किसके, वक्र रक्त को अशुद्ध पदार्थ जो अनप्योर्ड मटेरियल होते हैं रक्त में, उन्हें कौन वक्र यानी कि किडनी क्या कर देती है, बाहर कर देती है, निकालने में मदद करती है मूत्र रास्ते से। क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। शरीर के सबसे बड़ी कोशिका, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र, most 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 important. Friends हम यहाँ जितने भी क्वेश्चन लेके आए इसमें आप ऐसा क्वेश्चन ना मानिए कि नहीं इंपॉर्टेंट। गाइस अगर आपको याद भी है तो आप फिर भी नोट डाउन कीजिए। शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है, तंत्रिका तंत्र। शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है, तंत्रिका तंत्र की कोशिका सबसे बड़ी कोशिका है। क्लियर। आगे बात करते हैं हाइड्रोफोबिया, क्या लिखा है, हाइड्रोफोबिया संबंधित है कुत्ते के काटने से। फ्रेंड्स यहाँ लगना चाहिए, ठीक। हाइड्रोफोबिया संबंधित है कुत्ते के काटने से। फ्रेंड्स जो कुत्ता काट लेता है तो जो रोग हो जाता है, क्या हो जाता है, रोग हो जैसे हाइड्रोफोबिया कहते हैं। गाइस हाइड्रोफोबिया में क्या होता है, कुत्ते काटने से, इसमें गाइस ऐसा जिसको काट लेता है फिर वो रिएक्शन कुत्ते जैसा करने लगता है। गाइस कहते हैं कुत्ते से खांसी आने लगती है, फिर उसमें जो डॉग के सिम्टम्स होते हैं वो दिखाई देने लगते हैं। तो इसे किस बीमारी का नाम है, हाइड्रोफोबिया, यानी किससे, कुत्ते के काटने से संबंधित है, जिसका नाम है हाइड्रोफोबिया। क्लियर, चलते हैं आगे। हाँ क्लास अच्छी चल रही है, मज़ा आ रहा है एकदम धांसू। अगर इसी तरह आप लोग बने रहे तो एक दिन हम लोग भी रिकॉर्ड बना देंगे ना। हम्म, तगड़ा। आगे वायरोलॉजी संबंधित है विषाणुओं का अध्ययन। गाइस वायरोलॉजी नाम से ही पता चल रहा है, वायरो वायरस यानी विषाणुओं। वायरोलॉजी किससे संबंधित है, विषाणुओं के अध्ययन। गाइस एक दिन हम कल उन्हीं लेके आएंगे स्टडी वाले कि वायरोलॉजी क्या होता है, मछली के अध्ययन को, एपीकल्चर पिकी ये सब जो है सारे जो है एक दिन इकट्ठा लेके आ जाएंगे क्वेश्चन, ठीक। अभी आज ही देखते हैं वायरोलॉजी किससे संबंधित है, विषाणुओं का अध्ययन से, यानी विषाणुओं को स्टडी करना वायरोलॉजी कहलाता है। आगे देखते हैं खून का थक्का, क्या लिखा है, खून थक्का नहीं जमता, हीमोफीलिया रोग। गाइस अभी जो कुत्ते काटने वाला था वो दूसरा है और यहाँ हीमोफीलिया लिखा है, जैसे खून यानी खून का थक्का नहीं जमता। तो खून का थक्का क्यों नहीं जमता, जब विटामिन के की कमी होती है, और विटामिन के की कमी जब होती है तो उसमें एक रोग होता है जिसका नाम है हीमोफीलिया रोग। किसे क्या कहते हैं, हीमोफीलिया रोग, यानी कब होता है, जब खून में थक्का नहीं जमता, और थक्का फ्रेंड्स कब नहीं जमता, जब विटामिन के की कमी होती है। तो उसका आंसर होता है हीमोफीलिया। अभी कंफ्यूज मत होइएगा, कंफ्यूजन मत होइएगा, क्योंकि कुत्ते से काटने वाले का नाम हाइड्रोफोबिया है। फो क्या लिखा है यहाँ, हाइड्रोफोबिया, जहाँ पर कर रहे हैं क्या लिखा है, हाइड्रोफोबिया, और ये कुत्ते के काटने से संबंधित, और यहाँ हीमोफीलिया है। क्या है गाइस, यहाँ फी है, याद याद रखिए यहाँ फी है और वहाँ फो है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। दोनों ऑप्शन फ्रेंड्स एग्जामिनर जो होता है ना बहुत बड़े लेवल का होता है ना, बहुत बड़े लेवल का होता है वो दिमागी। तो कहने का मतलब ऐसे ऑप्शन धरेगा ना कि एकदम मतलब एकदम ऐसे चक्कर खा जाओ। तो यही कहने का मतलब है कि अगर वो बनाएगा एग्जाम में क्वेश्चन तो हीमोफीलिया और हीमोफोबिया दोनों रखेगा। तो फोबिया मतलब डर होता है एक प्रकार का कुत्ते से काटने से, और हीमोफीलिया एक रोग है जो थक्का ना जमने जैसे। इसलिए गाइस एकदम मतलब एग्जामिनर से हमको एक कदम आगे चलना होगा तभी फ्रेंड्स हम पा सकते हैं सक्सेस। उसकी सोच कहाँ तक जा सके ये हमें सोचना होगा ना, और क्या, तभी तो हम उसके क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। टेक्रोमा, अब तो क्वेश्चन का नया नया पैटर्न आ गया, अब तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि टेक्रोमा क्या लिखा है, टेक्रोमा एवं ग्लूकोमा, दो नाम, नाम रटिए, रट्टा मारिए। टेक्रोमा ग्लूकोमा रोग से संबंधित है आँख से। गाइस आँख से रिलेटेड ये रोग हैं, इनका नाम याद के लिए टेक्रोमा ग्लूकोमा किससे संबंधित है, आँख में। ये रोग आँख में हो जाता है, टेक्रोमा एवं ग्लूकोमा कहा जाता है। गाइस इसकी पूरी पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। आगे बात करें प्लाज्मोडियम, क्या लिखा है, प्लाज्मोडियम परजीवी है। प्लाज्मोडियम क्या है फ्रेंड्स, परजीवी, किसका, मलेरिया रोग। अब फ्रेंड्स यहाँ से एक क्वेश्चन और पुटअप होता है, मलेरिया रोग क्यों होता है, कैसे होता है, तो मच्छर के काटने से, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम परजीवी है। प्लाज्मोडियम क्या है, एक प्रकार का परजीवी है, किसका, मलेरिया रोग का, ठीक है, क्लियर होगा। अंतिम और लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। पॉजिट्रॉन किसका उपकरण है, सॉरी गाइस किसका प्रतिकरण है, कौन सा, पॉजिट्रॉन। तो पॉजिट्रॉन किसका है, electron. Most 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 important, positron किसका प्रतिकरण है, इलेक्ट्रॉन का। फ्रेंड्स अगर आपको ये अच्छा वीडियो लगा हो तो इसे आप लाइक कर लिए, पीडीएफ में नीचे आके डिस्क्रिप्शन से लिंक डाउनलोड कीजिए। आप कमेंट करके एक बार ज़रूर हमें सजेस्ट कीजिए, नहीं कुछ सजेस्ट करना है तो नाइस, क्लियर, अच्छा कुछ भी आप हमें बताइए, कमेंट जरूर करिए। वीडियो को आपने सब्सक्राइब तो किया ही है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड। तो अगर आप जो है इस पीडीएफ को वीडियो को डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर जरूर लीजिएगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए बाला-, BALAJI ClASSES के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। मिलते हैं तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। डेली 12 बजे आपको मिलेगा साइंस के 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो होंगे इंपॉर्टेंट। तो मिलते हैं फ्रेंड्स कल की क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। Okay friends, bye.